सफलता पाने का कोई मंत्र नहीं होता है या सिर्फ कड़ी मेहनत और कड़ी संगर्स का नतीजा होता है जो बहुत ही सुखदाई होता है, बहुत ही सुखुन देता है नमस्कार, मैं संदीक तिवारी, आप सभी का सुखर्टेट, टार्गिट विथ आलोग अनलाइन इस्ट्यूट की तरफ से स्टार्ट की गई, इस सफलता की बैज में मैं आपका स्वागत करता हूँ इस सब्द सफलता को हम लोग को एक नया आयाम देना है, एक नया कर्तिमान अस्थापित करना है अगर या सफलता हमने प्लान किया है सफलता को हमने विचार किया है तिस सफलता के सिखर तक हमको पहुचना है यही हमारी धर्जक्ती है यही हमारी इच्छा है और यही हमारा अप्रोच है इसी के माध्यम से हम सभी ने सुपर्टेट की एक बैज आयोजित की है जो आप सभी की ही भारी डिमांड पर संस्थान ने प्लान की है पिछले कुछ दिनों से आपने संस्थान की पब्लिक प्रेट्फार्म पर इसकी गद्विदियों को अनुभव किया होगा बैज के अनॉंस्में से लेकर के अलग-अलग बिसेस के डिमों के माध्यम से आपने चीजों को अनुभव किया होगा ऐसा नहीं कि पहली बार हो रहा है तमाम सारी वैचेस को हमने सफलता पूरवग अंजाम दिया है बहुत सारे चात्रों का चैन हुआ है बहुत सारे लोग अपने-अपने कारे चेत्र में भी आ चुके हैं जो हमारे द्वारा ही हमारे संस्थान से ही पढ़कर के आगे बढ़कर के इस दिसा में प्रेडित होकर के आगे बढ़े हैं मैं नहीं कहता हूँ कि सारा सरह हमारा है लेकिन थोड़ा सा अनसिक सरह हमारा भी है जिसमें हम सभी ने उनके लिए फढ़ किया है और आपको अउस acceptable आपको मैसेजेस जो हम तक आते हैं जिशो हम तक इह बातें बताते हैं कि सराज अगर हम सफल हुए तो कहीं ने कहीं से आपका भी थोड़ा बहुत योगदान है जिससे हमारा भी हमारा भी हम भी उसको एक गर्व की तरह फील करते हैं मुझे भी ऐसास होता है कि हम सब भी ने कुछ अच्छा किया है इसी कड़ी में संस्तान के पास आपके तमाम रिकार्ड मैसेजिस के माध्यम से या प्रेदित होकर के हम सभी ने फिर से एक बैच को आयोजित किया है और वास्तों में हम आपकी इसी सफलता से ही प्रेदित होकर कि इस बैच का नाम सफलता बैच रखे हैं आज मैं संदीप्तिवारी आप सभी को जैसा कि आप जानते हैं कि मैध बिसे के लिए मैं आपक यूज होते हैं जो आपके अंदर एक डर बना रहता उसको दूर करने की कोसिस करूँगा मैं आपको अपने कंटिन्यूटी को जो हम आपकी बैचस में आपको प्रवाइट करेंगे उस सारी रूप रेखा को आपके सामें प्रेजेंट करूँगा मुझे पूरा विस्वास है क कि आप पूरे सेशन को अच्छी तरह से सुनेंगे समझेंगे और तमाम टेकनिकल्टी जो हम लोगो फेस करने को होती है परिच्छाओं में सब्जेक्स को लेकरके उन सबी को आप लोग दोर करेंगे आये हम लोग इस सेशन को एक इनिसिएट करें सेशन की सुरवाद करें और पार्ठिक्रम को समझें, सिस्टम को समझें, इस सूपर्टेट की टेक्निकल्टी को समझें. अन्य तमाम परिच्छाओं की तरह, जैसे आप लोग किसी भी एक दिशी परिच्छा को फेस करते होंगे, और मुझे लगता है कि विल्कुल करते होंगे, आपने देखा होगा कि मैथ की उपियोगिता किस प्रकार की होती है, किस प्रकार की कन्प्यूजनस मैस को लेकर आते हैं, अच्छे से अच्छे स्कॉलर जो मैस में अच्छा करते हैं, एकडमिक में, अपने पढ़ाई के दौरान, वो कमटीशन में आकर के फेल हो जाते हैं, कमटीशन में उनको एक तरह से बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्वेंच जरेट होता है, उनको सारे ओंसेट जो उन्होंने पढ़ रखे हैं, आलेटी जो बहुत ही हायर अस्तर पे भी पढ़े होएं, वो भी कही न कहीं से यहाँ पर आकर चोटी चोटी जीजों में भरमित हो जाते हैं, सुपर टेट की परिच्छा उतनी आसान नहीं है, सुपर टेट की परिच्छा आपको नेडायक मोड पर ले जाती है, आपका चैन कराती है, तो जाहिर सी बात इसकी टेक्निकल्टी जादा है, इसलिए इस बिसे को बहुत ही गंभीरता के साथ, इस पूरे सेलबस को बहुत ही गंभीरता के साथ, सही नेड़े के साथ, सही strategy के साथ और सही मार्ग दरसन में आपको करनी क्या वसकता है तो गड़ित बिसे को हगर हम गंभिरता से देखें और इसके सभी पहलू को proper समझें तो आपको realize होगा किस परिच्छा में गड़ित का importance कितना ज़्यादा है इसके वो 20 नेड़ायक प्रसन, मैं बात इन 20 नेड़ायक प्रसनों की करूँगा जो की गड़ित के हैं और इस 20 नेड़ायक प्रसन 20 जो अंक देंगे आपको वो आपकी इस सफलता के लिए बहुत ही valuable होंगे आपको जैसे पता है कि इन 20 नंकों को अर्जित करना और 20 नंबर को प्राप्ट करना बहुत बड़ा चैलेंज है लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर गंबिरता से इस पूरे सेसन को या इस पूरे पाठेकरम को कबर करते हैं तो मैं आपको गरंटी देता हूँ, आपको मैं प्रामिस करता हूँ कि आप इस 20 प्रस्नों में अच्छा कर पाएंगे मैं यहाँ पर निश्चित नहीं करूँगा आप कितने अंक अर्जित करेंगे लेकिन मैं यहाँ आपको सियोरिटी के साथ करूँगा कि इस 20 प्रस्नों में आप अच्छा कर पाएंगे क्योंकि कम्टीशन में एक-एक अंकी बैलू होती है एक-एक अंकी यहाँ पर गंबिरता होती है और हम लोग यहाँ पर गडित के अगर 20 प्रस्नों में से अधिक्तम अरजित करते हैं तो जाहिर सी बात हम अपने आपको strong करते हैं, मजबूत करते हैं मैं आप सभी को यही commitment करूँगा, मैं आप सभी को यही promise करूँगा कि मैं अपने इस पूरे session के दौरान, इस पूरी इस particular के दौरान इस पूरे course के दौरान मैं आपको इनमे अधिक्तम दिलाने का वादा करता हूँ या अधिक्तम दिलाने का पुरा प्रियास करूगा आज के ससन के माद्यम से हम पहले जी तो सीखेंगे जो सूपर टिट की एक्जाम है जो परिच्छा है इसमें इस पार्ठिक्रम को कितना वेरियेट किया गया है कितना टेक्निकल बनाया गया है सबसे पहले हम थोड़ा से यहाँ पर डिसकस करते हैं इसके पार्ठिक्रम के बारे में इन चीजों को समझने के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करते हैं जैसे कि आप पूरे सब्जक्स की बात कीजिए, तो पूरा डेड़ सो नंबर का जो पेपर हो रहा डेड़ सो अंको का, इस डेड़ सो में देखी मैथ को अगर और साइन्स के साथ अगर देखा गया है, तो तीस नंबर का टोटल पार्टिक्रम है, यह जैसे देखा जाए, तो बीस अंको को हमने मैथ के लिए यहाँ पर नोटिस किया है, इन बीस अंको को आप कैसे अरजित करेंगे, हम कैसे बाकी जो हमारे एकदिशी परिच्छाय होती, उसको हम ले करके देखेंगे, और इसके भिहाब पर अगर हम लोग उन दोनों के बीच एक कटेगरी, एक हम क्लासिफिकेशन करेंगे, तो उन दोनों के बीच किस तरह की डिफ्रेंसेस आएंगे, यह सारी चीजे हम लोग यहाँ पर नोटिस करते जाएंगे, तो अब जैसे बाकी सब्जेक्स को मैं डिक्टेट नहीं कर रहा हूँ, आपके और बीस की बात करिएगा, क्योंकि एक कुल डेर्ड सो अंको का जो होने वाला पेपर है, जो परिच्छा है आपके, उसमें यह आपके गडित के 20 प्रसने कुछ इस पार्ठिक्रम के उपर बेस्ट होंगे, यहाँ पर सबसे बड़ा चैलेंज इस पार्ठिक्रम को समझना है, इस पार्ठिक्रम के हर एक पहलो को रीड करना, और उनसे क्या-क्या जनरेट हो सकता इसके बारे में जनकारी रखना है, अगर आप प्रठिक्रम के सब्दों को समझेंगे, जो आपको अफिसली प्रवाइट किया जाता है, इन 20 नंबर के लिए या 20 अंकों के लिए, सबसे पहले आपको प्रवाइट किया गया Nurical Ability, जो आपको दिया गया पठिक्रम में, अब इन नोँमेरिकल अबिल्टी को हम जनरली आंकी चमता कहते हैं, आंकी कियोगता कह सकते हैं, नोँमेरिकल अबिलिटी कह सकते हैं, क्योंकि इस दौरान आपको गडित के सिस्टम को समझने की जरूरत होगी जैसे देखिएगा मैं आपको समझाऊंगा मैं बात अगर करूँगा numerical ability के तो आपको समझना होगा गडित का उपयोग क्या है गडित हमारे लिए किस प्रकार से important है अगर हम लोग किसी भी अस्तर का एक teacher बनना जाते हैं और हम अगर math फेस करके जा रहे हैं तो जाहिड सी बात है आपकी वो logical approach को consider करने के लिए math का partigram आपको दिया गया है चाहे जिस basis पर आप लोग को यहाँ पर math को prepare करना पढ़ रहा हो math के system को समझने का मतलब है logically आपको improved होना होता है मतलब आपके अंदर problem को face करने की छमता होती है क्योंकि गडित का उद्देश से ही है problem को हल करना problem को solve करना और जब problem को solve करने के लिए गडित में हम गडित का उपयोग करते हैं मतलब आपको समिकरण की आपस तकता होगी उसके हल मतलब उसकी गड़ना की जरुवत होगी आपको उस समिकरण की गड़ना की जरुवत होगी जिसको हल करने के बाद हमें एक अस्तर पर पहुंचेंगे जहां से हम उत्तर दे सकेंगे इस समिकर्ण को बनाने के लिए आपको जरोत पड़ेगी दो चीज़ों की एक तो अंकों की, मतलब संख्यां की, संख्या की, दूसरा operator संथा चिन्हों की अब हम बात अगर अंकों की करेंगे, बात अगर अंकों की करेंगे तो अंक हमारे पास यहां पर कई तीन तरह से basically हमको मिलेंगे हलाकि classification इसका number system में और level पर और broad पढ़ा जाता है लेकिन यहां पर मैं अंक की बात करूँगा तो अंक आपको basically जो आपको calculation में face करने को होंगे वो आपको पुड़ांक नजर आएंगे जो purely integer होंगे जिसको आप integer कह सकते हैं जिसमें दसंबलों के बात सुनने होता है अगर उभिन्ने के रूप में लिखा गया है तो नीचे एक होता है आपको दसंबलों की केबल संख्याय नजर आएंगी जिसमें दसंबलों का symbol लगा होगा आपको भिन्ने की संख्याय नजर आएंगी इस तीन प्रकार की अलग-अलग केटेगरी की संख्यायों का प्रयोग हम calculation के लिए करते हैं चिन्यों की बात किया जाए तो आपको जोड मिलेगा घटाओं मिलेगा घुडा मिलेगा भाग मिलेगा वर्ग मिलेगा वर्ग मुल मिलेगा घन मिलेगा घन मुल मिलेगा इस प्रकार से अलग-अलग operators हमको रजराएंगे अब इन operators का उप्योग हम कैसे कैसे कर सकते हैं अगर हम उस अपने पाठिकरम को अगर relate करें इन से तो हमें आपको बता दो अगर इसने numerical ability लिखी है सांकी क्षमता लिखा है तो उसने उस हर एक हर एक operator की उप्योग की बात की है मतलब इसने जोड़ने की बात की है घटाने की बात की है गुडा की बात की बात की वर्ग की बात की वर्ग मूल की बात की मतलब numbers के classification को समझने के लिए भी important होता है कि number का classification कैसे done किया जाता है कैसे number के अलग-अलग प्रकारों को सीखा जाता है कि natural number या प्रकृतिक संख्या क्या हो पूर संख्या क्या हो उनका जोड कैसे वर्ग करता है उनका गटाओ कैसे वर्ग करता है रियल वास्टिक संख्याएं क्या है परिमे संख्याएं क्या है संख्याओं के पूरे classification को इसके अंतरगत देखा जाता है इसलिए आप आंकिक शम्ता को बसक्योवल एक numerical ability का समाने सब्द नहीं समझीए इसके अंदर बड़ी गंभिरता चीवी है मेरे बताने का उद्देश यह है कि हम लोग यहाँ पर उस fact को अंतर तक जाकर उस fact को निकालने की कोशिस करते हैं जो आगे आपके लिए आवस्यक है अगर हम पार्टिकरम के आगे बढ़ते हैं तो आप ध्यान से अगर देखेंगे तो आप आगे बढ़ेंगे तो आपको गड़ती संक्रियाएं जो हमने वहाँ पर डिटेल आपको समझाया कि आप जोड़ना, घटाना, गोड़ा भाग जो actions पर फार्फार्म कर सकें उन actions को ही यहाँ पर mathematical actions के अंतरगत यहाँ पर रखा गया है mathematical actions के अंतरगत आपको दिया गया है जिसमें आपको जोड़, घटाओ, गोड़ा, भाग और इन तमाम सारे जो भी हमारे पास operators के उपयोगे उनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं आगे बढ़ता हूँ मैं तो यहाँ पर जैसे मैंने अभी आपको दिखाया संख्याओं के अलग अलग अप्रोच है आपको दसमलो, इन्होंने सेलबस के अंतरगत दसमलो को रखा है इन्होंने बात की है दसमलो के साथ साथ मैं ही पर involve कर देता हूँ, भिन को भी आप यूज़ कर सकते हैं मतलब भिन के जितने भी अप्रोच होंगे fraction के, उस सब भी यहाँ पर applied होंगे आप केवल दसमलो नहीं रख सकते हैं भिन को भी यूज़ किया जाएगा मतलब भिन से संबंदित पूरे concept दसमलो से संबंदित पूरे concept उनके जितने भी mathematical action परफार्म किया जा सकते हैं इतनी तरीके से फरफार्म किया जा सकते हैं उस सब कुछ आपको इसके अंतर कर देखना होगा, पढ़ना होगा कि जो अस्थानी इमान अगला पार्ट इन्हों देखे भिन ने इन्होंने बाद में रखा भी है तो इन्होंने भिन का सेट्यूल नहीं किया लेकिन भिन आपके लिए यहां पर सेलिवस में दिया है अस्थानी इमान, अब आप ध्यान से अगर देखेंगे तो प्लेस बैलो, प्लेस बैलो और फेस बैलो, मैं इसी के साथ एक असाथ दौर इन्वाल्ब कर देता हूँ, और फेस बैलो जिसको हम कहेंगे अस्थानी इमान और जाती इमान अस्थानी और जाती इमान अस्थानी और जाती इमान की अगर बात करो तो हम लोग ज़्यादा तर इसको नंबर सिस्टम के अंतरगत लेकर चलते हैं वहाँ पर इसके पूरे कॉंसेप को समझना इनसे प्रस्णों का ओरियंटेशन, प्रस्णों के एप्रोच को सीखना और उसके उपर सही वर्ग करना यह हमारे अस्थानिया और जातिमान का प्रोसेस होगा जो जनरली नंबर सिस्टम का पार्ट होता है बड़ आपको यहाँ पर अलग से एक टॉपिक के रूप में दिया गया है इसको हम लोग को अच्छी तरह से सीखना है और समझना है आगे जब मैं बढ़ूँगा तो आपको देखिए दो सब देहां पर दिये गया है जनरली रों में तो ब्याज लिखा था लेकिन सही पूछा जाए तो हमको दोनों ब्याज को कंसिदर करना है सधारण और चक्रविद्धी लेकिन मैं आपकी जनकारी के लिए बता दू और मेरे बैच में जो लोग पढ़ रहे हैं उस चीज़ को जानते होंगे कि हम लोग केवल सधारण व्याज नहीं पढ़ेंगे केवल चक्रविद्धी व्याज नहीं पढ़ेंगे इसके पहले बेसिक चीज़ को सीखने की कोशिज करेंगे अर्थात हम सबसे पहले परसंटेज पढ़ेंगे परसंटेज पढ़ेंगे मतलब प्रतिसत की बात हम लोग करेंगे प्रतिसत्त का सही उपियोग आपने जो हम से इस बैज में पढ़ रहे हैं जो पुरानी अभी एक महीने पहले जो बैज स्टार्ट हुई थी उसमें आप लोग देख रहे होगे इस समय लगबग सधार ब्याज का ही टॉपिक चल रहा है और सधार ब्याज के टॉपिक में हमने उनको कैसे रिलेट कराया है यहां से मतलब परसेंटेज से यह आप लोग बता सकते हैं जान सकते हैं परसेंटेज का उपियोग परसेंटेज के पूरे कॉंसेट को समझने के बाद हम 3-4 chapter में इसका पूर्ड उपयोग कर सकते हैं मतलब किसी भी बिना नए नियम को जाने हुए मतलब हम पूरा का पूरा profit and loss पूरा का पूरा हम discount रथा छूट इसी से कबर करेंगे पूरा हम सधारण व्याद इसी से कबर करेंगे सधारण व्याद जो आपको अलग से यहाँ पर दिया गया है पूरा चक्रविधि व्याद हम इसी से कबर करेंगे मतलब हमें इस chapter की तरह नहीं लेना है इसको एक part की तरह लेना वो भी percentage का जैसे आप numerical ही चीजों को सीख जाते हैं और इसी नियम का उपयोग करते हम लोग यहाँ पर सीख पाएंगे आगे बढ़ता हूं मैं देखी लाभानी चूट यहाँ पर दिया ही गया था सीडियूल नहीं था लेकिन आपको बता है कि लाभानी चूट आना ही आना है percentage के बगार possible नहीं है without percentage को पढ़े आगे मैं जब बढ़ता हूं तो देखी एक नया topic दिया गया है divisibility और divisibility की जो importance है बहुत जादा है जो यहाँ पर भाजिता का process है इस भाजिता के अंतरगत हम लोग सीखेंगे जो भाजिता का system है आप ध्यान से देखेंगे तो आप सीखेंगे कि कैसे हम संख्याओं की divisibility को declare करें कौन संख्या किस नंबर से विभाज्य है इसको declare करें इसके लिए हम लोग पूरी divisibility की एक criteria को सीखेंगे कोई नंबर 2 से कैसे divisible है, 3 से कैसे है, 4 से कैसे है, 5 से कैसे है divisibility का direct प्रयोग होता है, वहाँ पर हम divisibility की help से ही direct उत्तर देते हैं, तो इसलिए हमको ध्यान में रखना है इस chapter को इस topic को बड़ी गंबिरता से, बड़ी टेकनिकल्टी से पढ़ना है तो divisibility एक important role play करेगा, इसको आप मान कर चलिएगा आगे मैं बढ़ूँगा, तो यहाँ पर एक नया सब्द दिया है, गुड़न खंड आप ध्यान से दिखिएगा, गुड़न खंड दिया है अब इस गुड़न खंड पहले समझे कि गुड़न खंड किस तरह से हमको face करने को होगा factor, मैं आपको बता दू कि आपको factor दो प्रकार से थियस करने को मिलेगा एक तो संख्या के उपर बेश्ट रहेगा एक algebra मतलब बीजगड़ती संख्रियाओं के उपर बेश्ट रहेगा मतलब आपको जो नार्मली हमें किसी संख्या के बारे में बताया जाएगा कि कोई संख्या है उस संख्या का एक combination है और उसके कितने factor possible है कितने उसके गोरणखंडों की अलगा-अलग approach possible है यह सारी चीज़े हम लोग यहां पर सीखेंगे इसके साथ साथ जो आपकी algebraic expressions होती हैं जो कि आपको एक पद के उपर दो पद के उपर अधिक पदों के उपर बहु पद के उपर based होगी उसमें भी हम लोग variable का उपियोग कैसे किये हैं मैंस का मैं आपकी जनकारी के लिए बता दूँ जो अगर कही कहा ना जाये तो भी उपयोग में लाया जाता है मतलब इसको आप chapter की तरह ना भी पढ़ेंगे तब भी मैं इसको उपयोग कराऊंगो और अधितर chapters में actually एक एक नियम का system आप थोड़ा दरेट पूछने तो उसने कहा सरफ 5 समान का रेट इतना है आपसे वह एक समान का मुल्य बताता है वही एक नियम है अब अगर उसने 5 बता दिया पांच का रेट बता दिया और आपको लेना 4 ही समान है तो आपको एक का रेट खुद से डिक्लेयर करना पड़ेगा वही एकिक नियम है तो इस एकिक नियम को तो हम लोग बहुत यूज करेंगे और बार बार यूज करेंगे लगवागर चैप्टर में यूज करेंगे इसलिए इसको अलग से पढ़ने के आओ सेक्टा बहुत कम होती है इसको हम केवल अपने दिमाग में सेट कर लें यही हमारी सबसे बड़ी टेक्निकल्टी है आगे मैं बढ़ता हूँ देखी इसमें समाने बीजगडित अभी हम फैक्टर में भी डिसकस किये कि बीजगडित का भीयोग करेंगे तो यहाँ पर भी समाने बीजगडित की रूप में एक चैप्टर आपको दिया गया ज़्यादा तर जो परिछाएं होती है उसमें बीजगडित को एडवांस मैथमेडिक्स के सेक्टर में रखा जाता है मेंसुरेशन को एडवांस मैथमेडिक्स के सेक्टर में रखा जाता है तो यहाँ पर हमें जो समाने बीजगडित पढ़ने को मिलेगी उसके अंतरगत हम सभी प्रकार की सरोसमिकाएं सरोसमिकाओं में आप अलग-अलग प्रकार के कई सारे ऐसे फार्मुले होते हैं जो की स्क्वाइर बेस्ट, क्यूब बेस्ट, उनके एक्स्पैंसन बेस्ट, उनके प्रसार बेड़ अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर हमको फार्मुलों को फेस करना होगा जिसमें मैं आपको 30 से 40 फार्मुले लग-बग-बग इसके कराऊंगा इसके अलावा, इनके अंतरगत कुछ समीकरणों की प्रपर्टीस भी पढ़ने को मिलेगी आपको समीकरण की बात अगर हम लोग करें, जिसको एक्स्प्रेशन कहेंगे तो चाहे एक पद पर अधारी समीकरण हो, दो पद पर अधारी त्रैकिक समीकरण हो या दोईगास समीकरण हो, या आपके तीन घात के समीकरण हो समीकरणों की जो प्रपर्टी है बेसिक, उसका जो सिधान्त है, उसको पढ़ने की बात की जाए जैसे अगर हम दोईगास समीकरण पढ़ेंगे, तो दोईगास समीकरण के जो रूट हैं, मूल हैं उन मूल के बारे में सीखेंगे, उस मूल का प्रोसेस सीखेंगे, उस मूल की प्रपर्टी सीखेंगे, ऐसे हम अगर दो चरों पर अधारित रहकिक समी करनड की बात करेंगे, तो उनके भी मूलों के भी संबंद को हम लोग सीखने की कोशिस करेंगे, यह पूरा का पूरा अप face करेंगे जो हम गड़ित के based होंगे वो आपके daily life से relate करते होंगे और समाने process है जो हम लोग generally आपस में एक दूसरी के साथ relate करते हैं और और समाने process को भी पढ़ना जो मतलब मेरा प्रयास यही रहेगा कि हम उस अस्तर का आपको पढ़ाएं जो आपकी super treat की परिच्छा में अगर एक भी प्रसन आपको face करने को मिले तो आप at least उस पर response कर सकें और अच्छा उस पर result करें और quick time में कर सकें मेरा उद्देश यही रहेगा तो हम आउसप को यहाँ पर एक party firm का हैं सामान कर चल रहे हैं इसके term को हम बहुत इदली लेकर चलेंगे कुछ चीजें जैसे हम देखें जब पढ़ाना शुरू करेंगे तो हम सबसे पहले जैसे अब यहाँ पर अगर हम इस page की बात करें इस page में सबसे पहले इसने लिखा area छेतरफल मतलब छेतरफल आयतन अगर मैं इसकी बात करूँ तिया mensuration का part है mensuration जिसको हम लोग छेतरमिती कहते हैं छेतरमिती में हम दो प्रकार के figure की बात करेंगे दो तरह के figure की बात करेंगे एक two dimensional होगा एक three dimensional होगा जो 2D figure होगे इन mensuration के अंतर करत हम गयाद क्या क्या करेंगे हम परिमाब गयाद करेंगे मतलब perimeter हम 618 गयाद करेंगे अर्थाद area और हम आयतन गयाद करेंगे मतलब हम optimum की बात करेंगे ति इसने केवल दो ही सब्द का है आयतन जो एक process है एक calculation है टू-डाइमेंशनल और थ्री-डाइमेंशनल फीगर के लिए टू-डाइमेंशनल फीगर कार्थ होता है जैसे कि जो फीगर के वल प्लॉट किया जाता है जैसे माली जेत्रिभुज है जो जनरली हमने एक पेपर पर या कहीं फील्ड में हमने प्लॉट कर दिया एक चतरभुज है चाहे हो और प्रिक्टेंगल हो चाहे हो आपका स्कुयर हो मतलब आयत हो या वर्ग हो उसको हमने प्लाट कर दिया है फील्ड की बात करें आज इस कमरे में हम कड़े उस फर्स की बात करें इसाब जनरली आयत या वर्ग के रूप में होते हैं इसी में कुछ और फीगर भी बढ़ कर आएंगे जैसे पहले लोग्राम, समानतर चतुरभुज जिसको हम लोग कहते हैं रोमबस, सम्चतुरभुज होता है, टरपीजियम, सम्लम्चतुरभुज होता है, काइट की बात करेंगे, हम बृत्त की बात करेंगे, जो भले ही लीनिय लाइन से नहीं बना होता है, लेकिन उभी हम plane figure के तोर पर देखेंगे, उन सब ही plane figure का हम आयतन और परिमाफ हम ग्याद करने की कोशिस करेंगे, साथ साथ, जो 3-dimensional figure है, जिसके अंदर space होता है, जो plane figure नहीं होता है, जिसे जिस कमरे में खड़े हैं इसमें फर्स भी है छट भी है चार दीवाले भी है तब हम जाकर इस स्पेस के अंतरगत खड़े हैं इस तरह के फीगर आपके थ्री डामेंशनल होगे जिस फीगर का मुख्य काम उसकी छमता अर्थात आयतन को ग्याद करना होगा आयतन के साथ-साथ इनकी जो surfaces हैं, भुजाएं हैं, उनकी छेतरपल भी ग्याद करेंगे इनके भी बिकड की लंबाईयां भी ग्याद करेंगे इनके अंदर इनकी शम्ताओं का उपयोग कैसे किया जाएगा, इसका उपयोग करेंगे, इसका यूज करेंगे तो पूरा का पूरा menstruation का पार्ट है, ये menstruation का पार्ट आपको advanced mathematics के sections में आपको दिखेगा, अनुपात और समानुपात सुरवात का ही portion है, जो कि arithmetic का एक important part है, जैसे percentage की उपयोग इता होती है, जितना value हम percentage को देते हैं, उससे बिल्कुल एक percent कम पहलो हम ratio की नहीं देते हैं, क्योंकि पहले ही chapter से आपको ratio दिखना शुरू हो जाएगा, भले उसको ना पढ़ें लेकिन उपयोग हम करना शुरू कर देंगे, हम संबंधों को ही ratio कहते हैं, हम relations को ही ratio कहते हैं, हम एक दूसरे के nature को describe करना, एक दूसरे को प्रकृति को हम एक तरह से तुलना करना ही ratio का process होता है, चीजों को बटवारा, बाटने का process ही ratio के थू होता है, तो ratio एक important session है हमारे लिए, जिसके अंतरगत के वर ratio ही नहीं पढ़ेंगे, हम इसके अंतरगत age relation भी पढ़ेंगे, जिसको हम कहते हैं, आय सिप एक साज़ेदारी का chapter होता है, साज़ेदारी में हम आपको बता दू, पहले बैंकिंग का ही बाट हुआ गरता था, बाद में SSC, या वंडे, एक तरकी, एक दूसरी पैजचाओं के अंतरगत भी इसको involve किया गया, अब आज की date में छोटी छोटी या बड़ी किसी भी साज़ेदारी का प्रस्ना ने लगा है, तो साज़ेदारी को हम लोग यहाँ पर अपना एक अच्छा पार्ट मान कर चलेंगे, अपना एक अच्छा टर्म मान कर चलेंगे, अब जैसे कुछ चीज़ें इसमें फालत दूगे, सरोसमिका हैं, इस सरोसमिका को अलग से लेने की समान जामिती की बात की जा रही है समान जामिती अर्थात आप समझ रहे हैं कि हम लोग यहाँ पर जिमेट्री की बात कर रहे है जिमेट्री की बात करे हैं और जिमेट्री को थोड़ा डिटेल ते समझे हैं आप लोग यह जामिती है जयमिती, जयमेट्री, इसका प्रणूंसीशन समझी और most important chapter एक से दो प्रसंद कबर किये जाएंगे, मेंस्परेशन भी इस पर काफी waste होता है क्योंकि अगर हम इस figure को समझे हैं, तब ही जाकर के हम उसके आयतन, चेतरफल या परिमाब को ग्याद कर पाएंगे जिन figures का हम आयतन, बालूम, आयतन, चेतरफल या परिमाब ग्याद कर रहे हैं, उस figure को समझना ही जयमिती है जयमिती को अगर समझा जाए तो इसको हम geo plus material कहते हैं अगर हम basic से पढ़ाएंगे तो आपको यहाँ से जुरू करेंगे geo मतलब होता अर्थ या प्रितिवी आप कहा सकते हैं, material अर्थात मीजर मेंज, मतलब हम प्रितिवी या प्रितिवी से सम्मंधित जो उसके अलग-अलग भाग होते हैं, उनको अगर हम मीजर करने की प्रक्रिया के बाद करें तो अहीं आपका geometry है, जिसकी सुरुवात Euclid ने की थी, जिसको Euclid ने प्रवाइट किया था, तो हम यहाँ पर geometry को प्रवाइट करने का स्रे उनको देते हैं, इनके अंतरगत आकरितियों का अध्यन किया जाता है, आकरिति मतलब जो figure हैं, उनका अध्यन किया जाता है, figure क पूरे approach, figure की जितनी भी classification हो सकती है, figure चाहे open है, चाहे closed है, अर्था तो normal figure है या बहुबुज है, आप बहुबुज मतलब polygon जिसको regular close figure क्याते हैं, बहुबुज के अंतरगत, जितने भी अंतरगत figure आ सकते हैं, सभी प्रकार के त्रिभुज, सभी प्रकार के चतरभुज, इसको develop करना जाता कैसे है, बनाया कैसे जाता है, बनाने के लिए हमें दो-तीन basic इकाईयों की जरुवत होती है, सबसे पहले हम इस plane figure पर, plane surface पर एक बिंदू रखेंगे, जिसको हम point कहते हैं, या बिंदू कहते हैं, एक बिंदू से दूसरे बिंदू को मिलाएंगे, तो line अ criteria's हैं, उन criteria's को अलग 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 principles या थिस्दानतों के माध्यम से पढ़ना होगा, बिंदू के सभी system को समझना होगा, रेखाओं के सभी प्रकार को समझना होगा, कोडों की सभी technologies को सीखना होगा, फिर इनको figure में ढालना होगा, और जो figure बनकर आएगा, उनके अंतरगत, क guidelines में, उसी निर्देसों के तहत, आप लोग पूरे अपनी particular को लेकर चलिएगा, तो आपको कभी भी निरासा नहीं होगी, इस बात का commitment है, आगे मैं बढ़ता हूँ, जो अगला एक topic यहां पर समाने सांकिकी की रूप में आपको दिया गया है, elementary या जंदल statistics कहा सकते हैं, ज उस record को read करने के बाद उसमें तमाम प्रकार के central approach पर फाम करने होते हैं, उसके केंद्रिये मानों को निर्डेसित करना होता है, जो हम पढ़ने के लिए mean का use करेंगे, जिसको हम माद्धिका मीडियन होती है, जिसको हम माद्धिका कहते हैं, इसके बाद mode होता है, जिसको हम ल बिर्षार ग्राफ होता है आपका पाई-चार्ट होता है इन अलग-अलग फीकर के माद्धे में से कुछ पोर्जल में डी-ाई का भी गबर कराऊंगे जो आपके पाते करम का रहेगा किसी चीज़ इसको इग्णोर करके नहीं चलेंगे कि हमारी सेलेबस में पार्टिक्रम में इतना दिया हम इसको छोड़ करके आगे बढ़ जाएं जो जरूवत है जो एक्ट्वार्मेंट है वहां तक हम पहुँचने की कोशिस करेंगे जैसे सेट क्योरी की कुछ कॉंसेप्स की बात की दिल्कुल नहीं दिया गया है इसके साथ साथ भी कुछ ऐसे जैसे कॉंप्लेक्स नमबर या कॉडिनेर्जमेट्री की विजरूरत मैं आपको बता दू कॉडिनेर्जमेट्री आपके परिच्छा में पूछा किया है तो कहीं ना कहीं से हमारा जो उद्देश से होगा हो मैं अपने इस पढ़ाई के दौरान मैं आपको कैसे पैटन दूगा मैं इसके लिए मैं थोड़ा साथ को निर्देशित कर देता हूँ हमारे संस्थान के थूरू जो आपको प्रवाइट किया जाएगा मेरे दूरू आपको अपने कच्छाओं में प्रवाइट किया हर टॉपिक आप लोग जो पढ़ रहे हैं वो लोग भी जानते हैं कि इस तरह से ही प्रक्रियाएं फालो की जाती हैं हर टॉपिक का हैंडिटेन नोट्स लेकिन मैं बार-बार सजेस्ट करता हूँ कि आप हैंडिटेन नोट्स सेर्फ डेबलब करें हलाकि मैं अपने फार्म उसके questions का discussion class में किया जाता है प्रसनों को समझाने का तरीका बहुत easy way में रखा जाता है जिससे के हर चीज को आप लोग ग्रैप करें हर चीज को अच्छी तरह से सीखें और इस चीज को आप appreciate भी करते हैं इस बात का मुझे भगो भी जानकारी है और आप मैं जानता हूँ चीज को complete practice seat जब इस chapters कोई भी final हो जाता है तो उसका complete practice seat जो एक selected प्रसनों की सरंखला के साथ आपको provide किया जाता है और एक chapter पर base test भी होता है test आपको provide किया जाता है एक certain निर्धारी समय के लिए और आप उस पर अपनी प्रत्रिया देते हो अपने response को देते हो जिसके doubt discussion को ह एक प्रकार का जो आपके अंदर जो improvement आ रहा है जो चीजों को हम लोग observe कर पा रहे और उसको कैसे आप react कर रहे हैं इस चीज के बारे में हम लोग discuss करेंगे तो कुल मिला के उद्देश development का है कुल मिला के उद्देश सफलता का है success का है जिसको हम लोग परफाम करते हैं जिस करेंगे जिसके लिए हम पहले से हमाप्रार्ति रहते हैं कि हम अगर इस चीज के लिए सच्छम नहीं हैं लेकिन हम उस चीज के मतलब हम उस तक हद तक पहुँचाएं कि जहां से आपको query करने का options ही ना मिले तो इस इमानदारी भरे इस रवये के साथ मैं आपके batch में मैं आ में और देने होते हैं, जो मैं आपकी जब बैज श्टार्ट करूँगा, जिस दिन फर्स लेकर आऊंगा, उस दिन मैं आपको प्रवाइट करूँगा, जो बहुत ही आती महत्यपोर होंगे, जिस दिन मैं पहला लेक्शर लोगा, उस दिन की बात में कर रहा हूं। नुमेरिकल अबेलिटी हमारी पार्ठेकरम का हिस्सा है, इस नुमेरिकल अबेलिटी में अगर हम बात करते हैं ऑनकिक छम्टा की, यह में खैल्कुलेशन की बात करें, इस सबसे बड़ी द्रावबय के प्रवलम आती है, उलग भग मल्टिप्लिकेशन बेस्ट, मतलब स्कूर based या इनसे related या इनसे सम्मंदित बातों को लेकर आती है तो मैं अपने इस class के माध्यम से आज आपको multiplication के advanced version जिसका नाम square होता है उससे सम्मंदित में कुछ बात आपको बताऊंगा मतलब मैं discuss करने जा रहा हूँ थोड़ा सा square के बारे में अर्थात वर्ग के आप ध्यान से समझेगा आप वर्ग के कुछ prospects को कुछ concepts को आज इस class के माध्यम से सीख पाएंगे सबसे पहले समझे वर्ग होता क्या है square किसे कहते हैं square मतलब वर्ग आपको अच्छे से पता है कोई संख्या अगर हम ले ले जिस संख्या का नाम सपोच करी यन है उस यन का जैसे ही वर्ग किया अर्थात वह संख्या खुद से एक बार multiplied हुई उसको लिखने का जो prospect है वह यन की power 2 हो जाता है मतलब वह संख्या वर्ग हो गई बाद में मैं इसके आगे जब detail discussion करूँगा तो इस जो वर्ग संख्या जिसको हम पूर वर्ग कहते हैं इसका हम वर्ग मूल पता करते हैं और वर्ग मूल हमको यही यन प्राप्ट हो जाता है इस बात को मैं आगे बताऊंगा लेकिन अभी के दिमाग में इतना भी के समय में इतना ही बात रखे अगर कोई संख्या जैसे है इसका अगर मैं power 2 करूँ मतलब यह संख्या स्यम को आपस में ही एक बार multiply करेगी और इसका मान हमें 25 प्रवाइट कर देगी 5 का वर्ग 25 हो गया वर्ग को करने के लिए आप अलग-अलग digit की संख्याएं पेस करेंगे एक डिजिट की, दो डिजिट की, तीन डिजिट की, चार डिजिट की, पांच डिजिट की प्रयास मेरा रहेगा हम maximum 5-6 डिजिट तक की संख्याओं का वर्ग आपको उंगलियों पर करना सिखा दे क्योंकि इसका उपयोग परिच्छा में आपको देखने को मिलेगा मैं आज वर्ग की बात कर रहा हैं, जब हम किसी कच्छा को प्रारम करते हैं तो हम सुरुवात करते हैं सुरुवात के नंबर से, 0 से प्रारम करते हैं और अंतर तक पहुँचने की कोसिस करते हैं आप ध्यान से देखेगा तो आपको असपच्छ्ट होगा जैसे बात में करो 0 के स्क्वाइर की तो आपको होगे सब 0 एक के स्क्वाइर की तो आप कहोगे एक, दो के स्क्वाइर की तो आप कहेंगे चार, तीन के स्क्वाइर की तो आप कहेंगे नौ, चार के स्क्वाइर की तो आप कहोगे सोला, पाच के स्क्वाइर की तो आप कहोगे पच्चीस, छे के स्क्वाइर की अगर हम बात करेंगे तो कि आप कम से कम 50 तक कवर्ग तो तयार ही रखिए। वहला कि 50 तक भी काम नहीं आता बहुत उपर तक की संख्याओं कवर्ग लेकिन उसको याद नहीं किया सकता है। उसको एक टेक्निकल सिस्टम से समझ करके सही रिस्पॉंस किया सकता है। आवाज क्लास की धीरी होनी जुरूआ जाती है क्योंकि लोग अब कम जानते हैं, चीजों को कम याद कर रखें। अब अगर आप टू डिजिट की संख्याओं हैं जब 11 से प्रारंब, 10 से प्रारंब करेंगे, वहां से अगर हम 99 तक की बात करेंगे तो आपको दो अंक की संख की संख्या की बात में करों, दो अंक की ये संख्या की बात में करों, आप किसी भी दो अंक की संख्या के लिए, सबसे पहली चीज़ तो एक फार्मला दिमाग में रखीए, जो कि आपने पढ़ा है, a-plus-b का whole square होता है, a-plus-b के whole square में आप जानते हैं कि आप इसको लिख सकत plus 2A भी लिखना है इसको भी हम और अच्छे से समझाएं तो आपको कहेंगे आप ऐसा सोचिए आप जो दो अंग की संख्या उसको दो पार्ट में लेकर चलिए दहाई की अंग को A माल लीजिए इकाई की अंग को B माल लीजिए power 2 लगाई है और इसी फार्मूले का यूज करी A square, 2AB और B square अगर हम इस pattern का यूज करें तो आप किसी भी दो अंग की संख्या का वर्ग इस pattern के भिहाब पर कर सकते हैं इसके साथ साथ मैं एक तरीका और बताऊंगा जिससे और oral आप कर सकते हैं अब चीज़े जितनी भी टेक्निकल हों जितनी भी आगे हम बढ़ेंगे उसे हिसाप से हम करते रहेंगे अब जैसे मालीजीए मैंने कहा, ध्यांस दिखिए, मालीजीए कि कोई भी संख्या सपोच करिए, मैंने कहा 23 ले लिया 23 के वर्ग की बात किया तो आप इसको दो पार्ट में ऐसे ही ब्रेक कर दीजिए जब ब्रेक करेंगे तो आप A कहेंगे इसको B कहेंगे ध्यान से लिखिएगा नियम के तहट A का वर्ग मतलब 2 का वर्ग होगा गोड़े 2, गोड़े 3 होगा 2 A B है और B का वर्ग मतलब 3 का वर्ग होगा अब ये आपका 4 हुआ, 2, 2, 4 गुड़े, 3, 12 हुआ और 9 हुआ अब आप लिखने का सिस्टम समझिएगा, इसको 9 लिखा जाएगा इसमें से 2 केवल लिखा जाएगा और एक को यहाँ पर कैरी बनाया जाएगा कैरी मतलब जोड़ दिया जाएगा यह 529 हो जाएगा इस का वर्ग जो की 23 का वर्ग है अगर कैरी ना बना हो तो आप सिधा सिधा लिखते चले जाते जैसे मालीजे अगर मैं कहता 13 का वर्ग मुझे करना था तो आप 1 का वर्ग करते, 2 गुड़े, 1 गुड़े, 3 करते और 3 का वर्ग करते, आप इसको 1 लिखते, इसको 6 लिखते, इसको 9 लिखते उत्तर 179 हो जाता, सिधा जिदा आप उत्तर लिख सकते थे, एंसर कर सकते थे अब यही पर मैं एक और तरीका आपको समझाता हूँ किसी भी 2 डिजिट की संख्या को समझने के लिए माली जी कोई भी 2 डिजिट की संख्या सपोच करी 23 है तो आपके पास अभी 2 पैटन हो गया, 2 फार्मुले हो गया उसके बिहाब पर आप एंसर कर सकते है 23 का वर्ग मतलब ऐसे सोचा जाए तो 23 गुड़े 23 है 23 गुड़े 23 है इसका उत्तर करने का सिस्टम देखे किसी भी 2 डिजिट की संख्या का नियम होता है 3 डिजिट की संख्या का नियम होता है किसी भी टर्म का नियम होता है आप सबसे पहले इन दोनों का गुड़ा कर दे 9 हो गया अब आप इसको इससे गुड़ा कर दे तो 2 गुड़े 3-6, 2 गुड़े 3-6, 12 हो गया और अंतिम में 2 का 2 से गुड़ा करते 4 हो गया अब यहाँ पर 9 लिखें, यहाँ पर 2 लिखें 4 में 1 जोड़े 5, 539 इस नंबर का एंसर हो गया मतलब 23 का वर्ग हो गया अब कोई भी संख्या, अब आपके पास दोनों प्रेटन है चाहे आप फार्मुले का उप्योग करिए चाहे इस तरह से सोचिए किसी भी संख्या, जैसे माली जे मैंने का 52 का होल स्क्वेर है आप 52 के होल स्क्वेर को अभी जो मैंने तरीका बता है वह भी आपके लिए परफिक्ट है आप यह ब्लस बी के होल स्क्वेर का भी यूज कर सकते है होल स्क्वेर के भी हाप पर चलेंगे इसको हम 25 लिखेंगे दो गुडे 5, 10 गुडे 220 कर देंगे दो का वर्ग 4 कर देंगे इसको 4 लिखा, इसको सुनने कहा 25 में दो जोड़ दिया 27 हो गया तो उत्तर आपका 27,04 हो गया अगर हम उस भी हाप पर भी किये होते देखिए 52 लिखते और 52 लिखते वही चीज यहां पर भी यूज की जाती है 2 गुडे 2, 4 हुआ 5 गुडे 2, 10 5 गुडे 2, 10 यह आपका 20 हुआ और 5 गुडे 5, 25 हुआ तो आपके सामने देखिए बैलू क्या होगे यह 4 हुआ, यह सुनने हुआ और 25 में दो जोड़ दिया तो 27 हुआ तो सही उत्तर आपके पास 27,04 हो गया ऐसे कोई भी कंबिनेशन, कोई भी नंबर आप यूज कर सकते हैं जैसे मालीजी आपने यहाँ पर कहा कि मेरे पास है 35 अब 35 का वर्ग अगर मुझे करना है तो 35 के वर्ग के लिए जो पैटर्न है इसको तो आप यूज ही करेंगे जैसे कि क्या, 3 का वर्ग 2 गुडे, 3 गुडे, 5 गुडे, अब यहाँ पर 5 का वर्ग कर दे, 5 की पावर्ग दो अर्थात यह 9 हुआ, यह आपका 2 गुडे, 3, 6, 5, 30 हुआ और यह 25 हुआ इसको लिख सकते हैं 5 30, 2, 32, 32, 32 मतलब 2, 3, 9, 3, 12, 12, तो 1225 आया, अब इस समय में आपको एक कंडिशन, मतलब आप 2 डिजिट की किसी भी संख्या को आप इसी तरह से मुबान कर सकते हैं और वर्ग कर सकते हैं, ओप फुले आपको समझ में आ भी गया होगा, लेकिन अगर मालीजे मैंने कहा, जब जिससे 35 कवर किया जब किसी संख्या के अंत में, जब किसी संख्या के अंत में पाँच आए, मालीजे कोई संख्या है जिसके अंत में पाँच आ रहा है तिस समय जैसे मालीजे आपको कैसे संख्या है मिली, मालीजे आपको 15 मिला, मालीजे आपको 25 मिला, मालीजे आपको 35 मिला, 45 मिला पचपन मिला, 65 मिला, 75 मिला, 85 मिला, 95 मिला आगे भी सोंच सकते हैं 105 मिला, 115 मिला, कुछ भी इस तरह से मिले माली जी इसका वर्ग करना है तो आपको मैं तरीका बताता हूँ जब किसी संख्या के अंद में 5 है तो उस 5 की वज़ा से उसके अंद में 25 होगा हमेशा और उसके 5 के पहले संख्या क्या है एक है डिजिट क्या है एक है एक के बाद नुमेरिकली मतलब गिंती में 2 आता है एक गुड़े 2 कर दीजिए 2 होगा तो उत्तर हो जाएगा 225 अब इसका वर्ग अगर मा लिजे मुझे करना है तो 5 की वज़ा से इसमें भी 25 आएगा यहाँ पर 2 है 2 के बाद 3 आता है 2 गुड़े 3 कर दीजिए 6 हो जाएगा इसका वर्ग करिए तो यहाँ पर भी अंतिम में 25 आएगा 3 के आगे 4 आता है 3 गुड़े 4 बार आएगा अभी जब आपने 35 का वर्ग किया तो यही चीज़ आपने फर्फांग गिया था इसका वर्ग करिए 25 आया 4 के बाद 5 आता है 4 बंचे 20 हुआ इसका वर्ग करिए तो यहाँ पर 25 आया 5 के आगे 6 होगा 30 हो जाएगा ऐसे आगे बढ़िये तो इसका भी मतलब यहाँ पर 25 होगा 6 के बाद आगे 7 मतलब 42 हो जाएगा इसके भी सामने की बात करिए 25 होगा 7 के बाद 8 करेंगे 56 हो जाएगा ऐसे इसकी भी बात करिए तो यह 25 होगा 8 के बाद 9 72 हो जाएगा इसकी भी बात अगर हम लोग करें तो यह 25 होगा, 9 के बाद 10, 90 हो जाएगा तो आप लोग यहाँ पर क्या करते जा रहे थे, अगर कोई भी संख्या में नजर आई जिस संख्या के अंत में 5 था, तो आपने क्या किया, अंत डिजिट का, जो इंड डिजिट था, उसके बिहाँ पर अंत में 25 कर दिया बाकी जो अंग बचे थे, उसके आगे, उसके सक्सीजर के साथ, उसका गुड़ा करके, हमने पानली उप्तर कर दिया ओफिली आपको ये सारी बाते समझ में आ गई होगी, कैसे प्रोसेस किया जा रहा है, क्या सिस्टम होता है अब आगे आप बढ़िये, जो आप पैटर्न यूज कर रहे हैं, उस पैटर्न के बिहाब पर, आपको आगे जब नंबर्स नजर आएंगे धिरे धिरे आप बढ़ते जाओगे, जैसे आप 82 पर पहुँच गए, चलिए तो आपने कहा सर, 82 के लिए भी आपने फार्मूला बता है, उसी फार्मूले का प्रियूप कर सकता हूँ या इस टेवल का प्रियूप कर सकता हूँ क्या है टेवल? दो गुडे दो चार, न? इसका इस से गुड़ा, इसका इस से गुड़ा तो क्या नंबर हो जाएगा? आठ दोना सोला, आठ दोना सोला, सोला बतिस और आठ गुडे आठ, चौण सट, दोनों पैटन है आपके पास चार लिखेंगे, दो लिखेंगे, चौण सट में तीन जुड़ा, सरसट हुआ इसी तरह से और आगे बढ़ेंगे, माली जी हमने कहा अठानवे हैं, वर्ग करना है, अठात अठानवे और अठानवे, दो बार लिखा मैंने आठ अठे, चौण सट हुआ, आठ गुड़े 9, 72, आठ गुड़े 9, 72, तो 72, 72, 144 होगा आई होप समझ में आ रहोगा आप लोगको, 144 होगा, गल्टी ना होने पाए, किसी भी तरह की इसके बाद 9 गुड़े 9 कितना होता है, 81, ऐसे लिख दिया, आप देखिए, थोड़ा सा हैंडिल करना यहाँ पर टफ होगा और इसी प्राब्लम को मैं फिर से दूर करूँगा, और अच्छे से दूर करूँगा, आप ध्यान से देखिएगा यहाँ पर चार लिखा जाएगा, इसके इसके साथ जोड़ा जाएगा, तो डेड़ सो होगा डेड़ सो का केवल सोनने लिखना हो, और कैरी जो पंदरा आएगा, पंदरा इसमें जोड़ दीजिए अब सोचिए, 81 में 10 जोड़ेंगे, 91 में 5 जोड़ेंगे तो 96, मतलब यह बैल हो आपकी 9604 हो जाएगी आप सोचिए, थोड़ी सी टेक्निकल्टी यहाँ पर बढ़ी है, इस टेक्निकल्टी को कैसे दूर करेंगे, इसके लिए मैं कुछ और प्रोसेस आपको बता रहा हूँ यहाँ से मैंने संख्याओं के नेचर को जब रीड हिया, तो पता चला यह संख्याओं सो के नदीक हैं मतलब तीन विजिट के आसपास महुचने लग जा रही हैं, सो के नदीक हैं, लेकिन सो से क्या हैं, कम हैं तो मैं एक हेडिंग आपको करा दूँगा, कि जब जो संख्या है, वह सो के नजदीक तथा सो से कम हैं तो देखें कैसे हम इसको मैनेज करेंगे, अब ध्यान से देखेंगे अब जैसे मालीजे मैंने भी 98 को लिया है, आप आप इस संख्या को देख रहे हैं, सो के नदीक हैं, टमसें कर्णीसन आप एसकरिएगा लेकिन सो से कम भी है, तो आप पहले सोचिए को वह सो से कितना कम है अगर सो से दो कम है, अगर सो से दो कम है, तो मतलब दो की कमी है, तो जितना कम है उतना ही और कम कर दें, मतलब 98 में भी 2 निकल जाएगा तो 96 हो जाएगा एक बात समझे, 100 से 2 कम था, तो 100 से जितना कम है उतना ही और कम कर दें, तो 98 का 2 और कम किया जाएगा उच्छानवे होगा, अब जितना कम था उसका वर्ग कर दें, 2 का वर्ग क्या होता है, 4 होता है, उस 4 को 2 डिजेट में लिख दें, तो 0-4 लिख सकते हैं, इसका उत्तर 0-4 ह जाएगा, लेकि ओरल हमने किया, आपको समझ में आया होगा, जो संख्या है, अगर वह 100 से कम है, तो जितना कम है, उतना ही और कम करें, और जितना कम थी उसका वर्ग करें, वर्ग को बस 2 डिजेट में लिखने का प्रियास करें, 2 डिजेट में लिखने के प्रियास का मतलब है कि हो सकता है कभी एक डिजिट में आय तो इसके आगे सुनने पड़ाना हो कभी दो डिजिट năm तो एजचिटेस लिखना हो कभी दो से ज़्यादा डिजिट में यह तो कैरी के हिसाब 시 joking से मैनेज करना हूँ जिसको मैं क्यां देरा है जैसे 14 जे 94 के लिए है नाइंटी मतलब एक तरह से 6 और निकला तो 88 हो गया 6 का वर्ग 36 होता है तो उत्तर हो गया 88-36 और बढ़िए मैंने कहा 92 है 92 सो से 8 कम है 8 और कम करेंगे तो ए 84 हो जाएगा मतलब 16 निकल गया और 8 का वर्ग 64 है इसी तरह से मालीजे मैंने कहा 88 है अब आप सोचिए 100 से कितना कम है आपको अगे सर्व 12 कम है 12 ही और कम करेंगे मतलब 24 निकलेगा आप सोचिए 100 में से 24 निकलना तो 20 पहले निकाल दो 80, 4 और निकाल दे 76 हो गया 76 लेकिन अभी इसको मत उत्तर सोचिएगा 12 कम था तो 12 का वर्ग 144 होता है 144 लिखे, अब आप सोचिए, तीन डिजिट में है, तीन डिजिट में है, तो दो डिजिट आपका है, एक इसका है, एक इसमें कैरी की तरह जोड़ दीजिए, तो 77, 44 हो जाएगा, एक प्रोसेस है, लिखने का सही पैटन है, जैसे मालीजे मैंने कहा, अब मैं 82 कवर्ग कर दो, तो 82 कवर्ग कर दें, तो आप देख रहें, अठारा कम है, अठारा ही और कम करें, मतलब 100 में से 36 निकलेगा, 30 निकलता, तो 70 होता, 6 और निकलेगा, तो 64 होगा, और 18 कवर्ग भिया, 324 होता है, 324 आप एजिटिज लिख दीजिए, यहाँ पर, 24 आपका है, और 3 इनका है, त यह तो तब था जब हम संख्याएं, 100 से कम की देख रहे थे, अब संख्याओं को हम 100 के उपर लेकर चलेंगे, अगर मालीजे मैंने कहा, संख्याएं, यहाँ से दिखेगा, जब संख्या, इसी तरह से 100 के उपर की बात करेंगे, 100 से अधिक, 100 से अधिक, तथा 100 के नजदीख हो 100 के नजदीक हो 100 से अधिक है तथा 100 के नदीक है ध्यांस देखेगा जैसे मा लिजिए आप कोई भी संख्या लीजिए अभी सपोच के लिए आप 101 लीजिए 101 का वर्ग करना है प्रोसे समझेगा अब यह 100 से जादा है और कितनी और बढ़ा दे, जितना ज्यादा है उतना ही और बढ़ा दे, अर्थात यह एक सो दो हो जाएगा, और एक कवर क्या होगा, एक ही होगा, जिसको हम दो डिजिट में लिखेंगे, तो यह जीरो बन हो जाएगा, समझिएगा, एक सो एक सो से एक ज्यादा है, एक ही और बढ़ा ह एक सो छे हो गया, तीन कवर्ग करेंगे तो जीरो नो हो जाएगा इसी तरह से अगर मैं कहाँ, कहाँ दू एक सो छे है सो से कितना जादा है, सो से यह संख्या आपकी छे जादा है तो छे और बढ़ाएंगे, एक सो बारा होगा, छे कवर्ग छतिस होगा ऐसे मैंने कहा 108 है 100 से कितना जादा है 108, 100 से 8 जादा है तो 116 कर दीजिए 8 कवर्ग 64 कर दीजिए इसी प्रकार से अगर और आगे बढ़ जाए जैसे 100 माली यह 13 है 113, 100 से 13 जादा है 100 आप इसको 26 कर दें और 13 कवर्ग 179 कर दें तो मैंने जैसे आपको कहा था 2 डिजिट में ही लिखना है तो यह आपका 79 आपका होगा एक इनका होगा 127 और 79 हो जाएगा ऐसे मैंने फिर से आगे बढ़ने की कोशिस करी माली यह मैं 124 पर पहुँच गया अब दुखिए जितना आपको तयार है जैसे मैंने कहा था शुरू आपने 50 तक के वर्ग को एडलिस तयार करिएगा तो 50 तक के वर्ग के विहाब कर अगर सोचा गया तो यह 24 है तो 24 तो बहुत प्लोज है बहुत पहले है 148 होगा और 24 का वर्ग 5, 7, 6 होता है अब आपका यह 5 इसके साथ एड होगा 15376 इसका वर्ग हो जाएगा तो कहने का रथ होता है कि अगर संख्या 100 के नदीक है 100 से चाहे कम है चाहे ज़्यादा है तो उसका नेचर क्या है उसका पैटन क्या है इस प्रकार से हम इस कॉंसेट को समझ पाते हैं तो मैंने आज बहुत ही कम समझाने की कोशिश करिए इस लेक्षर में बहुत बड़ा नहीं बना रहा हूँ मैं आगे फिर से एक लेक्षर लेकर आउँगा जिसमें मैं प्रयास करूँगा अग केवल कॉंसेट होगा और मैक्सिमम टू मैक्सिमम होगा प्रयास मेरा रहेगा मैं लाइब आऊँगा जिसमें आपको इंट्रैक्ट कराऊँगा आज बड़ा lecture ना हो बोरियत ना हो इसलिए मैं इस lecture को यहीं पर बिनिस्ट करूँगा अभी इसमें बहुत चीजे हैं जो आपकी बताने के लिए हैं जो आपके लिए इंपॉर्टन्ट है आई होप यह भी आपके लिए बहुत इवैलोबल है हम लोग नेक्स सेसन में नेक्स क्लास में इसके आगे की प्रक्रिया पर बात करेंगी आसा करता हूँ मेरी बताई सभी चीजे आपको समझ में आई होगी इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद इस क्लास को देखने के लिए समझने के लिए मिलते हैं अगली क्लास में थैंक्यू सो मच